आज की ये वीडियो देखने के बाद आपकी एक रेगुलर monthly income चालू हो जाएगी। जी हां दोस्तों, हर महीने पैसे आपके अकाउंट में आएंगे। आजकल जहां भी देखो SIP, SIP, सब SIP के बारे में बता रहे हैं, इंक्लूडिंग मी। और आप में से बहुत लोग म्यूचुअल फंड में SIP कर भी रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन हर महीने के खर्चों का क्या? SIP में फायदा आपको लॉन्ग टर्म में होता है, यानी 5 साल, 10 साल या 15 साल के बाद। लेकिन आजकल के महंगाई के जमाने में अभी के खर्चों का क्या करें? जैसे घर का खर्चा चलाना है, फैमिली को बाहर घुमाने लेके जाना है, गर्लफ्रेंड को घुमाना है, बच्चों की फीस भरनी है। पर अब टेंशन not, आज मैं आपके लिए लेके आया हूं SWP यानी सिस्टमैटिक विड्रॉल प्लान। SWP में आपको सिर्फ एक बार लमसम इन्वेस्ट करना होता है म्यूचुअल फंड में, यानी एक ही बार सारा पैसा लगा दिया, फिर हर महीने आप अपने हिसाब से पैसे विड्रॉ कर सकते हैं जो सीधा आपके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे, और साथ में SIP की तरह मैच्योरिटी पर रिटर्न भी मिलेगा। यानी हर महीने आपको अपने बैंक अकाउंट में पैसे भी मिलेंगे और SIP की तरह मैच्योरिटी पे एक मोटा अमाउंट भी मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर SWP होता क्या है, इसमें हर महीने पैसे कैसे मिलते हैं आपके बैंक अकाउंट में, कौन से म्यूचुअल फंड में SWP करना चाहिए जैसे SBI, ICICI etcetera, SWP के नुकसान और फायदे क्या हैं, और लास्ट में मैं आपको कैलकुलेट करके भी दिखाऊंगा कि SWP में कितने पैसे लगाने पर आपको हर महीने कितने पैसे आएंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखना और सब्सक्राइब एंड लाइक कर देना, क्योंकि ये आपके लिए तो फ्री है लेकिन इससे हमारी बहुत हेल्प हो जाती है। हेलो, हाय एंड नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट हार्दिक, और पहले बात करते हैं कि ये SWP होता क्या है और ये SIP से कैसे अलग है। इसको आसान भाषा में समझने के लिए हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। राम और श्याम दो भाई थे। राम ने 5000 रुपए महीने की SIP शुरू की ABC mutual fund में 10 साल के लिए। वहीं श्याम ने कहा कि भाई मुझे तो monthly income चाहिए, यानी हर महीने अकाउंट में पैसे चाहिए, तो उसने SWP की, यानी एक ही साथ अपना सारा पैसा लगा दिया। तो दोनों भाइयों ने 6-6 लाख लगाए, एक ने SIP की, एक ने SWP की। अब आज 10 साल के बाद दोनों को 15% रिटर्न मिला, तो राम का 6 लाख बन गया 13,93,286, यानी 7,93,000 का प्रॉफिट हुआ। वहीं श्याम को 10 साल तक 8,000 रुपया महीना मिला, क्योंकि उसने SWP की थी, तो इसका टोटल हो गया 9,60,000, जो 8,000 रुपये महीने का टोटल हो गया। और 10 साल के बाद उसको मैच्योरिटी पे 3,47,000 का अमाउंट मिला, यानी अगर आप प्लस करेंगे 9,60,000 और 3,47,000 तो टोटल हो गया 3,07,000 का अमाउंट, यानी 7,07,000 का प्रॉफिट हुआ। अब आप में से कई लोग कहेंगे कि राम को 50-60 हजार का प्रॉफिट ज्यादा हुआ, बिल्कुल सही बात है, लेकिन श्याम को हर महीने 8,000 रुपए महीने की इनकम हुई, उसको हर महीने के खर्चों में कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन राम को पैसा सीधा 10 साल के बाद मिला, 10 साल तक उसको कुछ नहीं मिला। तो इसे कहते हैं SWP, जहां पे आपको हर महीने एक monthly income मिलती है। SWP में आप एक ही साथ लमसम अमाउंट इन्वेस्ट कर देते हैं म्यूचुअल फंड में, जैसे 2 लाख, 5 लाख या 10 लाख, जितना भी आपका बजट है। फिर उसके बाद आप एक अमाउंट डिसाइड करते हैं जो हर महीने आपको अपने अकाउंट में चाहिए, जैसे 5,000 रुपए महीना चाहिए। तो म्यूचुअल फंड कंपनी हर महीने आपके 5,000 रुपए के म्यूचुअल फंड बेच देती है और वो पैसा सीधा का सीधा आपके बैंक अकाउंट में डाल देती है और बाकी बचे हुए पैसे पे आपको रिटर्न मिलता रहता है, जो SIP की तरह ही कुछ साल के बाद मैच्योरिटी पे एक बड़ा अमाउंट मिलता है। यानी हर महीने भी एक अमाउंट मिलेगा और SIP की तरह बाद में भी एक अमाउंट मिलेगा। अब आपको SWP बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं swp calculator पे और कैलकुलेट करके देखते हैं कि आपको कितनी monthly income होगी और SWP काम कैसे करता है। तो मान लीजिए अगर आप SWP में 6 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं और आप कहते हैं कि आपको हर महीने 8,000 का अमाउंट चाहिए, यानी 8,000 की monthly income आपको अपने अकाउंट में चाहिए, और हम ऐसा अज्यूम करते हैं कि ये म्यूचुअल फंड पे आपको 15% का रिटर्न मिलेगा। ये रिटर्न ऊपर भी हो सकता है और नीचे भी हो सकता है, लेकिन हम अज्यूम 15% कर रहे हैं और वहीं हम टाइम पीरियड रखते हैं 10 साल। तो आपने टोटल इन्वेस्ट किए 6 लाख, जिसमें से आपको 8,000 रुपए महीना मिले 10 साल तक, तो वो हो गया 9,60,000। और लास्ट में 10 साल के बाद आपको 3,47,000 का अमाउंट भी मिला, जो कि टोटल हो गया 13,07,000। लेकिन अब मैं आपको समझाता हूं कि SWP काम कैसे करता है। अगर मान लीजिए आपने लालच में आके इस म्यूचुअल फंड में ज्यादा पैसे विड्रॉ किए, यानी आपने कहा जी मुझे तो हर महीने 12,000 रुपए चाहिए, तो अगर आप हर महीने 12,000 रुपए निकालेंगे तो आपका म्यूचुअल फंड 10 साल से पहले ही खत्म हो जाएगा। जी हां, क्योंकि आप ये अमाउंट देखिए फाइनल वैल्यू माइनस में आ रही है। तो अगर आप 12,000 रुपए महीना निकालेंगे तो आपका ये म्यूचुअल फंड सिर्फ 6 साल तक ही चलेगा, क्योंकि आप ज्यादा पैसे विड्रॉ कर रहे हैं, आपको रिटर्न भी इतना नहीं मिलेगा, तो 6 साल में ही आपका पैसा खत्म हो जाएगा। SWP का फायदा तभी होगा जब आप इतने ज्यादा पैसे ना निकालें, थोड़े कम पैसे निकालें। अगर आप मार्केट के हिसाब से बात करें तो मार्केट ये कहती है कि आपको 6% से ज्यादा पैसे नहीं निकालने चाहिए। जितना भी अमाउंट इन्वेस्ट किया है उसका 6% से ज्यादा विड्रॉ मत करें मंथली। जब भी आप SWP में इन्वेस्ट करें तो पहले ये कैलकुलेटर में कैलकुलेट करें कि मेरा म्यूचुअल फंड कितना चलेगा कि अगर मैं इतने पैसे विड्रॉ करता हूं। एक बात और, अगर आपने किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया हुआ है तो आप उसको SWP में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। किसी भी ऐप में आप अपनी म्यूचुअल फंड को SWP में कन्वर्ट कर सकते हैं और एक monthly income शुरू कर सकते हैं। अब आते हैं टॉप के mutual funds पे जिनको आप कंसीडर कर सकते हैं SWP के लिए, लेकिन एक्सपर्ट की एडवाइस लेने के बाद ही। SWP के लिए फंड सेलेक्ट करने के टाइम हमेशा यह बात याद रखें कि आप हमेशा 2 या 3 म्यूचुअल फंड ही सिलेक्ट करें, कभी भी सिर्फ एक म्यूचुअल फंड में SWP ना करें। तो हमारा पहला SWP mutual fund है SBI blue chip mutual fund direct growth. ये फंड उन लोगों के लिए है जो बिल्कुल सेफ खेलना चाहते हैं, क्योंकि ये फंड अपना 70% अमाउंट सिर्फ लार्ज कैप कंपनीज में ही इन्वेस्ट करता है। अगर इसके रिटर्न्स की बात करें तो पिछले एक साल में इस फंड ने 14.5% का रिटर्न दिया है, which is good. पिछले 3 साल में इसने 22.5% का रिटर्न दिया है और सिंस इंसेप्शन यानी जब से यह फंड स्टार्ट हुआ है तब से अब तक इस फंड ने 15.5% का रिटर्न दिया है। अब दूसरा फंड है HDFC का top 100 fund direct growth plan. ये फंड HDFC का एक लार्ज कैप फंड है जो अपना 72% पैसा सिर्फ लार्ज कैप कंपनीज में इन्वेस्ट करता है, यानी टॉप की 50 कंपनीज में। अगर इसके रिटर्न्स की बात करें तो पिछले एक साल में इस फंड ने 18.5% का रिटर्न दिया है, which is excellent. पिछले 3 साल में इस फंड ने 25% के करीब का रिटर्न दिया है और सिंस इंसेप्शन यानी जब से यह फंड स्टार्ट हुआ है तब से अब तक इस फंड ने 14% का रिटर्न दिया है। अब जो हमारा आखिरी फंड है वो है HDFC hybrid equity fund direct growth plan. ये फंड एक हाइब्रिड फंड है जिसकी वजह से आपका रिस्क बहुत कम हो जाता है, क्योंकि ये करीबन 67% फंड अमाउंट इक्विटी में इन्वेस्ट करता है, 29% डेट में करता है, यानी इक्विटी और डेट में भी करता है, और बाकी बचा पैसा कुछ कैश या एसेट्स में इन्वेस्ट करता है। अगर इसके रिटर्न्स की बात करें तो पिछले एक साल में इस फंड ने 15% का रिटर्न दिया है, which is good. पिछले 3 साल में 21.5% का रिटर्न दिया है और सिंस इंसेप्शन यानी जब से ये फंड स्टार्ट हुआ है तब से अब तक इस फंड ने करीबन 15.5% का रिटर्न दिया है। अब आते हैं एग्जिट लोड और टैक्स पे, जो कि SWP select करने के टाइम बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं। SWP में एग्जिट लोड की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है, क्योंकि ज्यादातर mutual funds अगर आप एक साल से पहले रिडीम करते हैं तो एक एग्जिट फीस लगा देती हैं आपके म्यूचुअल फंड पे। जिनको नहीं पता मैं उनके लिए बता दूं कि एग्जिट लोड एक फीस होती है जो म्यूचुअल फंड कंपनीज आपके ऊपर लगाती हैं अगर आप एक साल से पहले अपने म्यूचुअल funds बेचते हैं यानी रिडीम करते हैं। ये फीस ज्यादातर 0.50 या 1% के बीच में होती है। मान लीजिए आपने 2023 में किसी भी फंड में लमसम इन्वेस्ट किया, लेकिन आप SWP यानी मंथली विड्रॉल 2024 से शुरू करें, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपका कोई भी एग्जिट लोड फीस नहीं लगेगी। अब आते हैं टैक्स पे। SWP का टैक्स स्ट्रक्चर SIP की तरह ही होता है। अगर आप इक्विटी mutual funds में इन्वेस्ट करते हैं और अगर आप एक साल से पहले अपने म्यूचुअल फंड रिडीम करते हैं यानी बेचते हैं तो आपको 15% का टैक्स देना होता है। वहीं अगर आप एक साल के बाद रिडीम करते हैं तो आपको 10% का long term capital gain tax देना होता है अगर आपके रिटर्न्स 1 लाख से ऊपर हो जाते हैं एक फाइनेंशियल ईयर में, यानी जो अमाउंट 1 लाख से ऊपर होगा उस पे आपको 10% टैक्स देना पड़ेगा। ये थी एक फुल डिटेल वीडियो SWP पे बिल्कुल आसान भाषा में। तो अब मिलेंगे ऐसी ही अगली धमाकेदार वीडियो में। तब तक के लिए do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel which is Money Ride.